Hello everyone, welcome back on my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। हम भी बहुत अच्छे से हैं। एंड आप सभी का welcome है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं YouTuber Sadhana Soni, happy with simple life. So guys, आज का टाइटल तो आपने पढ़ ही लिया। यस, मैं आई हूँ अपने पतिदेव जी के साथ डेट पर, कॉफ़ी डेट पर। तो आप लोग देखिएगा अभी यहाँ पर हम लोग और क्या-क्या करने वाले हैं। आज हम दोनों साथ हैं, बाहर आए हुए हैं। और पता है बच्चे स्कूल में थे तो बच्चों को लेकर नहीं आए, और वैसे भी बच्चों की सारी शॉपिंग तो हमने कर ही ली है। और अच्छा, आज ना मुझे मार्केट भी आना था, जैसे कि आप लोग को मैंने कल के व्लॉग में बताया था, हम लोग बाहर जा रहे हैं शादी में। तो आप लोग को पता ही है जब शादी में जाते हैं ना तो शॉपिंग बहुत ज़्यादा हो जाती है, और ख़ास तौर पे लेडीज़ की शॉपिंग कुछ ज़्यादा होती है। हस्बैंड का या फिर लड़कों का क्या होता है कि शर्ट पैंट जीन्स, मतलब केवल कपड़ों का ही टेंशन होता है, और या फिर बहुत ज़्यादा अगर हुआ तो फुटवेयर का मतलब एक रहता है थोड़ा टेंशन कि फुटवेयर क्या वियर करना चाहिए ऐसा वैसा। लेकिन वहीं लेडीज़ का बहुत ज़्यादा वो रहता है मार्केटिंग शॉपिंग। जैसे कि अब साड़ी लिया तो साड़ी के साथ की चूड़ियाँ हो गई, चूड़ियाँ हो गई, बिंदियाँ हो गई, और मेहंदी हो गई, हेयर स्टाइल हो गई, काफ़ी चीज़ें हो जाती हैं। मतलब मैं तो बहुत ही कम बता रही हूँ। आजकल शादियों में जाना और हर एक चीज़ आप लोग को पता ही है लेडीज़ का। तो बस कुछ ऐसे ही था। मैंने मैंने ऐसे ही बोला था हल्का ही सा कि मेरे को मार्केट जाना है, घर पे बोला था मैंने। तो पतिदेव जी ने बस मेरे मुंह से ऐसे निकल जाए तो उनका ये रहता है कि चलो तुरंत चलो। तो मैं यहाँ पर आई थी, मैंने बोला कि मैं चूड़ियाँ लेनी थी मुझे अपनी साड़ी की मैचिंग की, ठीक है। तो उन्होंने बोला चूड़ियाँ लेने से पहले हम लोग यहाँ पर कॉफ़ी पी लेते हैं। तो मेरा तो उतना मन नहीं कर रहा था, लेकिन इनका बहुत मन कर रहा था कि हम बैठ के यहाँ पे कॉफ़ी पीते हैं। अच्छा, ये जो आपको पीछे हमारे बड़ा सा दरवाज़ा जैसा दिख रहा है ना, एक्चुअली वो है हल्दी घाटी मार्ग, ठीक है। वो देखिए हल्दी घाटी मार्ग है। यहाँ भी ये हमारे घर से ज़्यादा दूर नहीं है, ठीक है। और आप ये देखिए, मैंने कहा चलो आप लोग को आ, मैं बैक से दिखाती हूँ। अच्छा, यहाँ पे क्या है, बैकग्राउंड म्यूज़िक बहुत बहुत था, ठीक है, और इसकी वजह से मेरे को पूरा वॉइस ओवर ही करना पड़ेगा। ये देखिए, अच्छा मैं आपको बता रही थी, हम लास्ट टाइम जब आए थे तो हम वो वाले कैफ़े में थे, और वहाँ से हमने कोल्ड कॉफ़ी वगैरह और चाइनीज़ वगैरह हमने खाया था, ठीक है। तो मैं यही बता रही थी आप लोग को। बाकी यहाँ पर बैठ के एंजॉय करना अपना मील मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि एक अलग वाइब होती है यहाँ पर, मालूम है। खूब मतलब तेज़ के साउंड होते हैं, म्यूज़िक होती है, और साथ ही साथ सब कुछ आपको दिखता रहेगा। मुझे ना बंद जगह में खाने से अच्छा ऐसी खुली जगह में खाना अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है।
तो ये मेरी अपनी पर्सनल चॉइस है, आपको कैसे पता बताना, कैसा पसंद है बताइएगा। तो यहाँ पे ये गए हैं कॉफ़ी लेने। कॉफ़ी नहीं, अभी तो हमने चाइनीज़ ऑर्डर किया हुआ है। तो आप लोग को पता ही है, मैं तो बाहर आती हूँ तो मुझे चाइनीज़ बहुत पसंद है। सो अभी दिखाते हैं आपको हमने क्या ऑर्डर किया है। जो इन्होंने बोला कि मतलब आज दिन तुम्हारा है, तुम जो भी बोलोगे वो ही आएगा। तो इनको डोसा वगैरह बहुत पसंद है, साउथ इंडियन बहुत पसंद है। तो मैंने बोला कि नहीं, आप अपनी पसंद का मंगाओ। तो बोलते नहीं, तुम अपनी पसंद का मंगाओ। तो मैंने कहा मेरी पसंद तो पता ही है, चाइनीज़। तो ये मैंने ऑर्डर किया फ्राइड राइस और गर्मा गर्म मंचूरियन। मुझे बहुत बहुत पसंद है और इतना टेस्टी बनाया इन्होंने, मतलब मुझे उम्मीद नहीं हो रही थी ये इतना अच्छा बना पाएंगे, लेकिन इतना टेस्टी बनाया, इतना टेस्टी कि मैं क्या ही बताऊँ। बहुत अच्छा लगा और इनको भी बहुत पसंद आया। तो यहाँ पे हम लोग दोनों लोग एंजॉय कर रहे हैं गर्मा गर्म, बिल्कुल खुले आसमान के नीचे एक प्यारी सी डेट हस्बैंड के साथ। पता है कई बार ऐसा होता है कि मेरे पतिदेव जी लॉन्ग ड्राइव पे लेके जाते हैं, ठीक है। पता है इस तरह से ना हस्बैंड वाइफ का रिश्ता बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। आप लोग को भी मैं बोलना चाहूँगी कि कभी अगर आपके पास समय हो, टाइम हो, तो अपने हस्बैंड के साथ लॉन्ग ड्राइव पर ज़रूर जाएं। और लॉन्ग ड्राइव पे जाने के बाद मिड वे में थोड़ा सा कॉफ़ी, चाय या फिर जैसा सीज़न हो कोल्ड ड्रिंक वगैरह, वो भी आप ज़रूर लें और थोड़ा बहुत खाए पिएँ। सो इससे भी पता है हस्बैंड वाइफ का जो बॉन्डिंग है ना वो बहुत स्ट्रॉन्ग रहती है। सो ऐसा तो हम लोग अक्सर करते रहते हैं। और मैं यही कह रही थी, मैंने फिनिश कर लिया है, ठीक है। बहुत टेस्टी था, बस मैं और क्या ही बोलूँ, बहुत ज़्यादा। और इन्हों इनको भी बहुत पसंद आया। और अभी ये गए हैं कॉफ़ी लेने, जैसा कि इन्होंने मुझे बोला था कि आज कॉफ़ी डेट पे चलते हैं, तो कॉफ़ी लेने गए हुए हैं। तो कॉफ़ी आती है तो मैं आप लोग को दिखाती हूँ, ठीक है। तो ये सामने से ही हमने सारी चीज़ें ऑर्डर कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारी छोटी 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 शॉप है, बहुत सारी। तो मैं ये ब्लैक ब्लैक कैसे हो रहा था, तो ये देखो मैं इनसे पूछ रही थी आप बताइए कैसा बना है, तो ये वो यही बोल रहे थे बहुत टेस्टी, बहुत टेस्टी, ठीक है। तो कुछ यहाँ पता है बहुत सारी शॉप है और बहुत छोटी छोटी सी हैं, लेकिन बहुत भीड़ रहती है। तो हम जानबूझ के इधर बैठ गए थे कि यहाँ पे ज़्यादा भीड़ नहीं थी, ठीक है, और उस साइड में बहुत भीड़ थी। तो चलो अभी कॉफ़ी आ रही है हमारी। सो ये हमारी डार्क कॉफ़ी आ गई और बहुत टेस्टी थी और ऑब्वियसली टेस्टी होनी थी क्योंकि मैं हस्बैंड के साथ ही इसे एंजॉय करने वाली हूँ। सो गर्मा गर्म कॉफ़ी, वाओ। तो चलो फटाफट से इसे एंजॉय करते हैं। तो यही है, आप आप भी इस तरह से अपने हस्बैंड के साथ डेट में जाएं। ऐसा नहीं है कि शादी हो गई तो हम डेट पर नहीं जा सकते, नहीं, आप शादी के बाद भी अपने हस्बैंड के साथ डेट पर जाइए।
देखिए फीलिंग बहुत अच्छी होती है और बहुत बहुत अच्छा लगता है। पता है अपने रिलेशन में बॉन्डिंग बहुत अच्छी होती है, कुछ मतलब रिफ़्रेश हो जाते हैं, कुछ ऐसा रहता है। और यहाँ गर्मा गर्म कॉफ़ी है तो मत ही पूछो, रिश्तों में भी ऐसे ही रहता है, बॉन्डिंग बहुत अच्छी रहती है। मतलब जो रिलेशन होते हैं ना उनमें भी गर्माहट बनी रहती है। सो ऐसा रहता है कुछ। और ये पता है हल्दी घाटी मार्ग है और यहाँ पे जो आप लोग देख रहे हो ना, ये पीछे जो दरवाज़ा है बहुत बड़ा है, पता है ये ना वीडियो में बहुत छोटा सा लग रहा है लेकिन बहुत बहुत बड़ा है। जो लोग जो लोगों ने देखा है वो समझ रहे होंगे मैं क्या बोल रही हूँ, बहुत बड़ा है। तो यहाँ पे हम लोगों ने अपना एंजॉय करने के बाद कॉफ़ी और फ्राइड राइस मंचूरियन एंजॉय करने के बाद हम यहाँ से निकल रहे हैं, ठीक है। अब मैं जाऊँगी मार्केट चूड़ियाँ लेने के लिए। अभी मुझे ज़्यादा कुछ नहीं लेना है, बस चूड़ियाँ लेनी है और एक दो चीज़ और कुछ पसंद आई तो वो भी मैं ले लूँगी। और मैं इनको पता है मार्केट में मैं सब मतलब घर से तो मैं यही बोलती हूँ मुझे बस ये चीज़ चाहिए आप चलिए, और जब मैं मार्केट जाती हूँ तब मुझे याद आता नहीं मुझे ये भी चाहिए, नहीं मुझे वो भी चाहिए। तो ऐसे करते करते मैं दस चीज़ें ले लेती हूँ और आती मैं हूँ सिर्फ एक ही चीज़ के लिए, तो ऐसा रहता है। और उस पर भी मतलब टच वुड मेरे पतिदेव जी कभी कुछ नहीं कहते। अगर मैंने दस चीज़ लिए ना तो भी वो बोलते हैं कि कुछ और ले लो, कुछ और भी ले लो। तो ये देखो कितना बड़ा है ना दरवाज़ा, इसे हल्दी घाटी का मार्ग बोलते हैं। इंस्टाग्राम में आप देखना जयपुर की कभी कोई भी वीडियो होती है ना तो ये हल्दी घाटी मार्ग ज़रूर दिखाते हैं। तो ये है मार्ग हल्दी घाटी। और पता है इसके मतलब थोड़ा सा मुश्किल से पचास कदम भी नहीं चलना पड़ेगा और हमारी मार्केट आ जाएगी। तो अभी मैं आप लोग को दिखाऊंगी, ठीक है, सेक्टर आठ की मार्केट आ जाएगी। तो बस ये वहीं चलते हैं हम लोग और वहाँ चल के मेरे को चूड़ियाँ परचेज़ करनी है। और हाँ, बातों ही बातों में अभी तक हमने आपसे बोला ही नहीं, अगर आपको आज का ये प्यारा सा खूबसूरत सा व्लॉग पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक छापना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। सब्सक्राइब ज़रूर करना, बेल नोटिफिकेशन ऑन करना, क्योंकि अब जो व्लॉग आएंगे वो आपको शादी के व्लॉग देखने को मिलेंगे, नेपाल के व्लॉग। तो कौन-कौन देखना चाहता है कमेंट करके बताइएगा। और प्लीज़ चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आपके पास आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन बराबर मिलती रहे, ठीक है। और मैं इनसे यही कह रही थी चूड़ियाँ लेने जल्दी चलिए ऐसे करके, बच्चों को स्कूल गए थे हम डायरेक्ट, फिर वहाँ से आए थे। फिर शाम के टाइम पे मेरे पतिदेव जी बच्चों के लिए चाउमीन और मोमोज़ ले आए थे और बच्चे चाउमीन और मोमोज़ दोनों एंजॉय करें, क्योंकि हमने तो मॉर्निंग में एंजॉय किया और मेरे पतिदेव जी का मन तो मानता नहीं है जब तक बच्चे भी ना खाएं, तो ऐसा है कुछ इनका। फिर ये थोड़ा काम से गए थे बाहर और वहाँ से फिर मोमोज़ लेके आए, बच्चों को मोमोज़ पसंद है। और उसके बाद लेकर आए चाउमीन भी लेके आए थे, चाउमीन मुझे पसंद है तो मेरे लिए तो नहीं, हाँ बच्चों के लिए लेकर आए थे। मैंने तो मॉर्निंग में एंजॉय किया था, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता कि मैं ना खाऊं। <laughs> ठीक है, तो यहाँ मैं तो खाने वाली हूँ। सो यही है, व्लॉग्स आने वाले बहुत अच्छे अच्छे आने वाले हैं और शादी के व्लॉग आने वाले हैं। नेपाल की शादी में आप लोग के साथ भी मैं मतलब दिखाने वाली हूँ आप लोगों को भी कि वहाँ कैसी शादी होती है, कैसा क्या कल्चर है, सारी चीज़ें। वैसे तो नेपाल भी हिंदू राष्ट्र है, ठीक है, तो वहाँ पे कुछ ऐसा अलग तो नहीं होता होगा, शादी सेम होती है, लेकिन फिर भी अगर मुझे कुछ लगा कि हाँ ये कुछ डिफरेंट है तो वो मैं आप लोग के साथ शेयर करने की पूरी कोशिश करूँगी। हर एक चीज़ मैं वहाँ पे, हर एक मोमेंट मैं कैप्चर करूँगी, ठीक है। मैंने पतिदेव जी से कहा है प्लीज़ प्लीज़ मुझे नेपाल के मोमोज़ ज़रूर खिलाए, मुझे देखूँगी मैं और आप लोग के साथ भी शेयर करूँगी, ठीक है। टाइम मिला तो हम नेपाल के मोमोज़ ज़रूर खाएंगे। वैसे तो पिछली बार हम गए थे, हमने बहुत एंजॉय किए थे वहाँ मोमोज़। तो फिर चलिए बस आज के व्लॉग में इतना ही है, मिलते हैं आपसे अपने अगले व्लॉग में। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all. और हाँ जी, वेट कीजिएगा मेरे आने वाले व्लॉग।